हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Raj mehra आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने जो WhatsApp का जो नोटिफिकेशन है आप उसको ऑन कर सकते हैं, ताकि आपको जब भी आपका फ्रेंड कोई मैसेज करेगा आपको नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में WhatsApp को ओपन कर लेना है। उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे फ़ोन में अभी तीन मैसेज है वो आ चुके हैं, परंतु हमें इसका जो नोटिफिकेशन है वो नहीं मिला है। जैसे ही हम WhatsApp को ओपन करते हैं उसके बाद में हमें पता चलता है कि हमें किसने मैसेज किया है। तो आप किस तरह से अपने फ़ोन में WhatsApp का जो नोटिफिकेशन है वो आप उसको ऑन कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले थ्री डॉट है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सेटिंग को सिलेक्ट करना है। सेटिंग सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में ऊपर ही आपको थ्री डॉट देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद में आपको रीसेट नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको रीसेट पे क्लिक कर देना है। रीसेट पे क्लिक करने के बाद में आपके जो फ़ोन की नोटिफिकेशन की सेटिंग है वो अपने आप सही हो जाएगी। उसके बाद में अब आपको यहाँ से बैक कर देना है। उसके बाद में आपको बताऊंगा, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो मैसेज की रिंगटोन है वो आप चेंज करना चाहते हैं, आप फाइल से लगाना चाहते हैं, या फिर आप इसकी जो फ़ोन की रिंगटोन है वो सेट करना चाहते हैं, वो किस तरह से करेंगे। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन का आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन करना है। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद में आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद में आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे इस पर आपको क्लिक करना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद में आपको मैनेज ऐप्स का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है WhatsApp. आप कौन सा WhatsApp यूज़ कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। कौन से WhatsApp में आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है। अगर आप बिजनेस यूज़ करते हैं या फिर मैसेंजर, जो भी आप WhatsApp यूज़ करते हैं उस WhatsApp पे आपको क्लिक करना है। जैसे WhatsApp पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको यहाँ पे काफ़ी सारी जो सेटिंग है वो देखने को मिलती है। तो अब आपको यहाँ पे डेटा यूजेस का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में डेटा यूजेस का ऑप्शन यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कनेक्शन मेथड, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, यहाँ पे वाईफाई और मोबाइल डेटा। तो आपको इन दोनों को ऑन करके रखना है। अगर आपके फ़ोन में ये दोनों ऑफ हो गए तो आपका अगर इंटरनेट ऑन होगा फिर भी WhatsApp पे मैसेज है वो नहीं आएगा, क्योंकि WhatsApp का जो डेटा है वो ऑफ हो जाता है। तो आप इन दोनों को ऑफ कर देना है। अगर आपके पास में तीन ऑप्शन आते हैं, यानी कि बैकग्राउंड का और आता है, तो उसको भी आप ऑन कर सकते हैं। तो अभी मेरे फ़ोन में यहाँ पे कनेक्शन मेथड में ये शो हो रहा है, आपके फ़ोन में यहाँ पे डाटा यूजेज में शो हो जाएगा, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद में हम इन दोनों को ऑन कर देते हैं। उसके बाद में अब आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है।
नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में अब आपको बता देता हूँ, ये आपके फ़ोन में अगर ऑफ होगा तो इसको आपको हमेशा के लिए ऑन रखना है। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो आपका जो WhatsApp में कोई किसी भी प्रकार का नोटिफिकेशन है वो नहीं मिलेगा। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो आप जब भी आपके फ्रेंड आपको मैसेज करेंगे तो आपको ऊपर स्क्रीन में नोटिफिकेशन है वो शो हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ मैं दूसरे फ़ोन से मैसेज करके। तो यहाँ से हम मैसेज करते हैं। मैसेज करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास में नोटिफिकेशन है वो आ चुका है। अगर आप नोटिफिकेशन का जो ट्यून चेंज करना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे, इसके लिए आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग को सिलेक्ट करना है, नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद में ऊपर ही आपको देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन ट्यून का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। नोटिफिकेशन ट्यून पे क्लिक करने के बाद में काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप फाइल मैनेजर से या फिर साउंड पे क्लिक करते हैं तो जो भी फ़ोन की जो साउंड है वो आपको यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो हम फ़ोन की जो साउंड है इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद में काफ़ी सारी हमें जो रिंगटोन है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ से हम एक को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद में आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते ही हमारा जो ये मैसेज ट्यून है वो सेट हो जाता है। अब जब भी कोई मैसेज करेगा वो यही ट्यून है वो बजेगा। इसी प्रकार से आप ग्रुप का भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।